Assalamu alaikum dear students. Today in this uh, video we shall start over last unit uh, unit 9 and the name of this unit is transfer of heat. आज हम अपना लास्ट यूनिट इस वीडियो से स्टार्ट करेंगे और यूनिट का नाम है ट्रांसफ़र ऑफ हीट। जैसे कि प्रीवियस चैप्टर में आपने मुकम्मल तौर पर हीट के बारे में पढ़ा, हीट की डेफिनेशन भी आपने पढ़ी। इस चैप्टर में हम ये पढ़ेंगे कि how heat is transferred from one object to another object. सिर्फ हम इस चैप्टर में ये पढ़ेंगे कि हीट कैसे एक ऑब्जेक्ट से दूसरे ऑब्जेक्ट में ट्रांसफ़र हो जाती है। तो इससे रिलेटेड मैं आज आपको सिर्फ दो शॉर्ट क्वेश्चन बस आपको इस वीडियो में पढ़ाऊंगा। वो ये एक शॉर्ट क्वेश्चन तो तीसरी लाइन में देखें, define transfer of heat, define transfer of heat. तो ये देखें थर्ड लाइन से, thermal energy from a hot body flows to a cold body in the form of heat, this is called as transfer of heat. This is first short question. Thermal energy from a hot body, thermal energy का मतलब हीट एनर्जी। हीट एनर्जी हमेशा हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की तरफ ट्रांसफ़र हो जाती है in the form of heat, इसी को कहा जाता है ट्रांसफ़र ऑफ हीट। ये एक short question, define transfer of heat. फिर आपको ये भी मैंने बताया था पिछले चैप्टर में कि ट्रांसफ़र ऑफ हीट एक नेचुरल प्रोसेस है, यानी कि ये हीट खुद ब खुद ही ट्रांसफ़र होती रहेगी from high temperature to low temperature, जब दो बॉडी आपस में कांटेक्ट में आएंगी, और जब तक ट्रांसफ़र होती रहेगी जब तक दोनों ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर सेम हो जाए, यानी कि अगर दोनों का टेम्परेचर डिफरेंट होगा तो हीट की ट्रैवलिंग होती रहेगी, लेकिन जैसे ही इक्विलिब्रियम की स्टेट आ गई, इक्विलिब्रियम का स्टेट का मतलब अगर दोनों तरफ का टेम्परेचर सेम हो गया तो फिर हीट की ट्रांसफरेंस नहीं होगी। तो ये आपका पहला शॉर्ट क्वेश्चन इस चैप्टर का, define transfer of heat. Now second short question बहुत important, write three ways, write down the three methods of transfer of heat. क्योंकि मैंने आपको इस चैप्टर में ये बताया कि मैं इस चैप्टर में आपको सिर्फ ये बताऊंगा कि हीट की ट्रांसफरेंस कितने मेथड से होती है। तो ये भी एक शॉर्ट क्वेश्चन है कि write down the names of methods of transference of heat, heat की ट्रांसफरेंस के मेथड्स के नेम लिखें। तो उसका आंसर सुने, there are three methods of transference of heat.
हीट की ट्रांसफरेंस के तीन मेथड हैं, conduction, convection and radiation. There are three methods of transfer of heat, conduction, convection and radiation. अब इस पूरे चैप्टर में हमने इन तीनों मेथड्स को ही स्टडी करना है। कंडक्शन को एक्सप्लेन करेंगे इंशाल्लाह, कन्वेक्शन की भी एक्सप्लेनेशन इस चैप्टर में आएगी और रेडिएशन की भी एक्सप्लेनेशन आएगी कि ये तीनों ही हीट की ट्रांसफरेंस के मेथड हैं। तो ये आज इस वीडियो में मैंने आपको इस चैप्टर का स्टार्ट करवा दिया है और दो शॉर्ट क्वेश्चन भी मैंने आपको समझा भी दिए और मार्क भी करवा दिया। अब इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको कंडक्शन का टॉपिक एक्सप्लेन से समझाऊंगा इंशाल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।